नमस्कार नियोस के इस डियलेट कारकरम में आप सभी का स्वागत है डियर लेर्नर्स आज मैं डॉक्टर जेन बालिया जम्मू के इंद्रिश्विदाले में मैं शिक्षक हूँ आज आपके समुक एक बहुत ही मत्पूर्ण विशय जो आपके पाठिकरम संक्या 504-504 का एक बहुत मत्पूर्ण भाग है बच्चों के गणती करन हैतू परिवेश निर्माण उसकी चर्चा करेंगे इस चर्चा में हमारा उद्देश रहेगा कि हमाप से इस बारे में बात करें कि एक गणती करन सोच या विचार धारा क्या होती है हम ये भी चर्चा करेंगे कि बच्चों के गणती करन हैतू परिवेश निर्माण के लिए हमने क्या-क्या कदम उठाने है आप सभी विद्याले में जब भी किस तरह की आपको अफसर मिलते हैं त किस तरह से बच्चों के अंदर गणित पढ़ने के लिए बहुत रुची पैदा करेंगे उनकी सोच में गणती करन की हम बात करेंगे इन सब चीजों को लिख करने से पहले है शिक्षकों मैं आप से बात करना चाहूंगा बहुत एक महत्पूर्ण विशह और ये है कि गणि गणित जितना रोचक विशह है उतना आवश्यक भी हैं यह हम सभी को इस बारे में एहसास होना चाहिए कि अगर थोड़ी से भी लापर वही हमसे गणित के बारे में होती है और ये अवधारना अगर समझ भी नहीं आती है तो यही बात बच्चों के लिए एक कठिन विशह की रूप में साबित हो जाती है और ऐसा अक्सर होता है आप सभी जानते हैं कि गणित के बारे में जो एक अवधारना समानी रूप से है वो यही है कि एक कठिन विशह है एक बहुत ऐसा विशह है जिसकों की बच्चों को समझने में जिसमें बच्चों को परिणाम अच्छ हुई है जो रास्ट्री पाठ चर रहा है 2005 उसकी रूप रेखा है उसमें इस चीज का पूर्ण रूम से उलेख किया गया है कि हम गनित को एक रोचक विशय के रूप में स्थाबित करें ऐसे में शिक्षकों को यह आवशक है कि वह है कोशिश करें कि यह समझ यह धारना विक् हम आप से हम बात करने जा रहे हैं कि க ऐख कि गनित एक विशयही नहीं है confirmed एक सोच है एक्ग्ञानिक है कि मपिंच्छ की करमबद संग्ढित और यथा उसका है कि कि यह हम सब को मालूम है हमसे जानते हैं कि मिध्यान कि एक्रमबद संग्ढित शाक्षुruce रूप में लेते हैं और यहां विज्ञान का अमूर्त रूप है अधार है किसी भी विज्ञान का चाहो जी विज्ञान हो भातिक विज्ञान हो रसाइन विज्ञान हो चाहे वो राजनिती विज्ञान हो किसी भी तरह का विज्ञान है उसका एक अमूर्त रूप जो है वो ग और एक ऐसा जिससे अवश्यक निश्कर्ष निकाले जाते हैं मुझे कलापष निश्कर्ष निकाले जो गरनाय है उसका जो आधार है वो हमारा गणित है ये भी हमको मालूम है और एक तार्किक विज्ञान है गणित में कोई भी तथ्य बगार तर्क के नहीं है ये एक आगनात्मक और प्रयावगिक विज्ञान है इसमें एक एक जो हमारा तथ्य है जो एक इसका बिंदू है ग हम दिशा का ग्यान है। इसमें हम किसी बेना झी चीज को हमारे अपने जीवन के किसी एक पहलू का एक मापण करते हैं और उससे सμaug medically जितना भी उसके बाते हैं। उसका हम दिशा का भी ग्यान लेते हैं। इसमें मात्रात्मक तथियों और संबंदों का अध्यन किया जाता है जैसा कि अभी हमने आपसे बात की कि मापन मात्रा और दिशा का ग्यान है तो जरूर इसमें मात्रात्मक तत्थियों और संबंदों का अध्यन भी किया जाता है और सबसे खास बात शिक्षकों एक ये है कि गनित के अध्यन से मस्तिष्ष में चाहे वो शिक्षक हो चाहे वो शात्र हो चाहे वो कोई भी हो जो गनित का अध्यन करता है उसके मस्तिष्ष्ष में तरक करने की आदत स्थाफित हो जाती है ये गनित की प्रकृती है गनित एक ऐसा विज्ञान है इसकी एक इसे प्रकृ और इस प्रक्ति की कारण जैसा मैंने अभी पहले आप से कहा एक अधारणा जो है वो यही है कि हमारे अंदर गनित को एक तर्क के रूप में एक हमारे जीवन के रूप में मान के चलना है और इस अधारणा को कहीं गलत ना हो जाए इसके बारे में शिक्षों को प्यास करने है हमारी जो राष्टी पाठी चर्चा है उसमें एक इस चीज का द्रश्टिकोण बहुत स्पस्ट रूप में उड़लेखित है वो यह उतकरस्ट गनिती शिक्षा का हमारा द्रश्टिकोण दो मानेताओं बाधारी थे इदो मानताएं आप देखिए बहुत साधारन रूप में कही गई लेकिन बहुत गहराई में कही गई है वो यही कि सभी बच्चे गणित सीख सकते हैं ये जो अवधार्ना कई बार लोगों ने स्थापित की है, कि कुछ ही बच्चे या कुछ ही लोग गनित सीख शकते हैं नहीं, इस अवधार्ना से हमको बाहर आना पड़ाएगा, ये दरश्टिकोन हमारा नहीं होना चाहिए। दस्टिकोन होगा सभी बच्चे गनित सीख सकते हैं और सभी बच्चों को गनित सीखना चाहिए इसलिए यह अत्यावशक है कि हम सभी बच्चों को सबसे छेसतर की गनिती शिक्षा एक बहुत ही गुनात्मक शिक्षा गनित की प्रदान करें और उसके लिए हम वह एसे कदम उठाने पड़ेंगे उस तरह का हमको करक्षा का एक वातावन पैदा करना पड़ेगा हमको यही चीज चर्चा हम इस आपके साथ आज करेंगे चलिए आगे हम बात करते हैं शुष्कों स्कूली गणित के दर्शन की क्या एक एडलॉजी है क्या फिलोसफी है क्या उसके गणि उठाएं यह स्कूली गणित का दर्शन है कि बच्चे गणित से भैवीत ना हों बलकि उसको आनंद मही रूप से अध्यन करें और इसके लिए ही हमको एक ऐसा परिवेश बनाना पड़ेगा एक ऐसा इन्वार्मेंट क्रियेट करना पड़ेगा इसकी हम बात आगे करेंगे बच्चे महतपूर्ण गणित सीखें जो महतपूर्ण गणित है वो सीखें जो उनका जीवन में प्योगी गणित है वो सीखें वो गणित में सूत्रों और यांतरिक प्रिक्रियाओं के आगे बहुत कुछ और है गणित सिर्फ सूत्रों का और कुछ यांतरिक प्रिक्रिया का विशय ही नहीं गणित तो एक जीवन है गणित तो एक सोच है यह मान के शिक्षकों को कक्षा में गणित को लेके चलना पड़ेगा बच्चे गणित को ऐसा विशय माने जिस पर वे आपस बात कर सकते हैं जिससे संप्रेर्शन हो सकता है communication हो सकता है ऐसा गणित को विशे मान के चलेंगे तो तभी गणिती एकरण की हम बात कर पाएंगे इसकी आगर हम और बात करें कि बच्चे सार्थक समस्याइं उठाएं उड़ने हल करें बच्चों के अंदर किसी भी समस्या को उठाना और उसको उसके हल तक ले जाना कि जो कौशल है जो ऐसी एक स्परधा है ऐसा उनका ग्यान है ये हमारे स्कूली गणित का दर्शन है ऐसा प्रयास हमारे अध्यापकों को करना है कि बच्चों के अंदर वो सार्थकता लाएं बच्चों के अंदर वो एक योगिता लाएं कि वो कुछ सार्थक समस्याओं को उठाएं और उने हल करें बच्चे अमूर्थ का प्रियोग संबंदों को समझने, सनचनाओं को देख पाने और चीजों का विवेचन करने एवं कतनों की सत्यता और असत्यता को लेका तर्क करने में अपने आपको उचित पाएं और अपने आप में वो एक योगिता स्थापित करें कि वो किसी भी चीज विवेचेन करें कत् mammogram कि सत्ता का या तो कोईक न सत्ती है या चाहिए Gotin कूल tbsp करनी ना चाहिए इसा हमारे पाठ्टीक रियाय भी होनी चाहिए ने दहीं हिसा आगे संदिद्ध है वो ये कि बच्चे गनित की मूल सरचनाओं को समझें अंग गनित बीज गनित रेखा गनित त्रिकोण मीत इस जितनी भी हमारी गनित की शाखाएं हैं इस सभी मूल तत्व अमूर्थ की प्रणाली संग्ठन और समानी करन के लिए मुभा कराते हैं यह सब जो अधार बनाते हैं वो किसी अमूर्थ की प्रणाली और संग्ठन और समानी करन के लिए जो हमारा जीवन का अमूर्थ रूप है उसके एक समानी करन के लिए बहुत जरूरी है कि हम आप देखते हैं कि जीवन का कोई वी ऐसा हमारा तत्थ है हमारा कोई जीवन का पहलू ऐसा प्रियोक ना हो. अध्यापक काक्षा में प्रतियेग बच्चे के साथ इस विश्वास के अधार पर काम करे कि प्रतियेग बच्चा गनित सीख सकता है. यह एक विश्वास के साथ हमने गनित का और इस सोच ऐसे विचारधारा के साथ और यह विचाररणा जब बच्चों में स्थापित होती है अधियापकों इसी को हम गणिती एकरन बोलते है mathization यही है गणिती एकरन यही है कि सोच में वो चीज आजाए बच्चों के कि हमने गणिती सीखनी है और हर बच्चा पृती एक बच्चा गणिती सीख सकता है ये बहुत एक महत्पूर्ण बात है आगे हम आगे चर्चा करते हैं इसके दर्शन की तो समस्या समधान की युक्तियां जो है हमारे चाहे वो अमूर्तिता हो, परिमारनन हो, सद्रशिता हो, स्थित्ति विश्लेशन हो समस्या को सरल रूप में बदलना हो, अनुमान लगाना हो या उसकी पुष्टि करना हो, ये सब चीज़ें हमारे युक्तियां जो हैं वो प्रियोग में लाई जानी चाहिए ये हमारे स्कूली गनित का दर्शन होता है ये हमारी समस्या समधान की युक्तियां जितनी है अर्थात प्राब्लम सॉल्विंग की जो हमारी टेक्नीक्स हैं उसके अंतरकत, हम लोग ये सब विदियों का प्रियोग करें और ऐसी विदियों का प्रियोग करने से बच्चों के अंदर वो योगिता लाएं ये वो जीविन के किसी भी पहलू को उसके अमुर्तिता के साथ उसके स्दिश्चता इस्तिती के अनुसार उसको समस्या को सरल रूप में बदलना या उसके अनुमान लगाना और इसकी पुष्टी करना इस सब चीजें बहुत आवश्यक है गणितों अन विश्यों के अध्यन की बीच में संबंद इस्थापित करने की भी आशकता है ये शिक्ष्ट को एक बहुत मातुकून विश्य है कि गणित को हम एक एकल सब्जेक्ट विश्य के रूप में ना लें गणित हर विश्य के साथ जुड़ा हुआ है संबंदित है और जितना भी विश्य है हमारा चाहितिहास हो भुगोल हो विज्यान हो यहां तक कि जो भाशाएं हैं हमारी इंग्लिश और हिंदी इन सभी चीजों में गणित का प्रियोग कही ना कही होता है जब बच्चे ग्राफ बनाना सीखते हैं तो उन्हें भुगियान यानि हमारे जियोलोजी है या हमारी जियोगरफी है उससे संबंदित ग्यानों के करयात्मा के संबंदों के बारे में सोचने में प्रोसाहित करना चाहिए क्योंकि वो पड़ तो ग्राफ बना रहा है लेकिन कहीं ना कहीं वो भूवी ग्यान के बादे में भी चर्चा की जानी चाहिए और ऐसा आप देखेंगे तो राश्वी पाठिकरम हमारा 2005 की जो सरचना भी है जो पूरे हमारे देश में लागू है उसमें ऐसे प्रयास किये गए हैं समचित प्रयास किये गए हैं कि वो जो हमारे स्थिती है जो हमारे कॉंटेंट है विशे बस्तू है वो इस तरह से पढ़ाई जाए कि बच्चे उसमें अपने आपको जीवन के या दूसरे विश्यों के साथ उसको जोड़ पाएं चलिए हम बात करते हैं जो वो की गणती करन है तो उप्युक्त वातारण का स्रजन कैसे किया जाए क्या उसके तरीके क्या होते हैं क्या उसके विदियां क्या होती है हम गणती करन के लिए उप्युक्त वातारण का स्रजन कैसे करते हैं वातामर को इस्थापित करते हैं इसके लिए कुछ मात्पून बातें आपसे यहां पर चर्चा करना चाहेंगे सरप्रतम अध्यापक को शिक्षक को बच्चों के बारे में ग्यान होना जाए है ग्यान सिफ उसके नाम का नहीं उसके माता पिता के अधार का नहीं बलकि ये कि बच्चे को विज्ञान और बच्चे को गनित में क्या आता है किन की इन चीजों की उसको आफ़ शक्ता है उसका परिवेश क्या है वो अगर गाओं का बच्चा है या शहर का बच्चा है जिस भी स्थान में रहता है उसका परिवेश कैसा है क्योंकि परवेश के अनुसार ही आपने उसको ग्यान देने का प्रयास करना है आपके इस डियलिट प्रोग्राम में इसी पास्ट सो चार कोर्स में एक जगा आपने जरूर कहीं न कहीं गनीत परिश्ट के बारे में पढ़ा होगा कहीं न कहीं आपने उन विदियों के बारे में अध्यन किया होगा जिसमें हम बच्चों के बारे में कैसे ग्यान अरजित करें बच्चों के बारे में कैसे ग्यान लें साथी साथ यह बहुत आउशिक है शिख्षिकों की हम समचित शिक्षण अधिगम का प्रयोग करें जो हमारे टीचिन लर्निक प्रोसेस है वो हमारा अप्रोप्रियेट हो समचित हो इसके लिए प्रयास करने है अध्यापक को बच्चों के साथ बातचीत करके बच्चों के होता है एक ही शिक्षण अधिगम जो है वो सभी विश्यों सभी विश्यों के तत्वों पर नहीं लगता है यह अध्यापक को इसका एहसा सुना चाहिए और यह भी देखना है कि आनंद दायक अधिगम का वातावरण हो ऐसा अधिगम हो जिसमें की बच्चे आनंद कानभाव करें एक अच्छे महाल में अच्छे वातावरण में हमारी मैथपटेक्स हमारी गनित का ध्यान हो सकता है मनरणजग विधियों का समचित प्रयोग किया जाए यह बहुत आवशक है बहुत ही आवशक है कि जो हमारी मनरणजग के तिविधियां है उनका समचित प्रयोग किय जाए उसको हमारे जो हमारे तत्य हैं हमारे जो गनित के तत्य हैं उन से उनको जोड़ा जाए कहीं ना कहीं उसके साथ उनको कनेट किया जाए जो बच्चे के जीवन के जो बहुत सारे पहलू है उसके गनिते कैसा विशाय है सी वो कक्षा तक ही सीमत नहीं है वो कक्षा की उस एक या दो घंटे की पीरिट तक सीमित नहीं है वो उस पार्थे पुस्तक तक सीमित नहीं है तो कि जैसा हमने भी पहले कहा जीवन के हर पहलू में गणित है बलकि गणित जीवन है या जीवन ही गणित है ये मान के चलना है हमको और ऐसा ही जो वातावनर है वो हमारे विद्यालियों में हमारी कक्षाओं में होना चाहिए और इसमें बहुत कुछ निर्भर करेगा जो टीचर्स हैं जो अध्यापक हैं जो मैत्मेटिक्स पढ़ाते हैं के और भी विश्यों के ध्यापक बिस्यावनर का ख्याल लखेंगे कि बच्चों को इनके सोच जो हो गरितिय music हो Li आगे चलेंगे तो हम बात करेंगे की गनितीय करने के लिए उप्यक्द वातरों का सर्जन कैसे किया जाए बहुत इसमें जो एक प्रमुक्ष चीज़ है वो है भायमुक्त आकलन प्रविधियों का प्रयोग जो हमारी आकलन प्रविधियां है जो हमारी आकलन विधियां है वो कहीं ना कहीं मैथमेटिक्स की जो चाहनक विषय है मैथमेटिक गनित एक ऐसा विषय है जिसमें अक्सर बच्चे परिशान हो जाते थे या बच्चे उसमें कुछ अच्छी परफॉर्मस नहीं ल्या पाते हैं यह चीज का हमने एक बहुत अच्छी तरह से प्रावधियों का प्रयोग करना है जिस जो भायमुक्त हो बच्चे के अंदर या पेरेंट्स के अंदर भी एक भायमुक्त का भाव पैदा करें और जो शात्र और शिक्षक हैं इनके बीच में संबंध मधूरूने चाहिए अक्सर यह देखा गया है कि जो शिक्षक होता है जो गनित का शिक्षक होता है अलिमेंटरी लेवल तक तो कहीं कोई शिक्षक का वो नहीं कहीं बार स्टेट्स में होता है लेकिन कहीं ना कहीं जो अलिमेंटरी लेवल पर जो टीचर्स होते हैं उनके बीच में स्टूदेंस के बीच में टीचर्स की बीच में से वो संबंध हैं वो मधुरूने चाहिए और इसके लिए वैसे प्रियास करने हैं वैसके लिए वैसे योजनाय बनानी है द्यापको और जैसा मैंने पहले कहा एक और अपने कहीं इसी कोर्स में पांसोचार में किसी आपने और वीडियो में जुरूर पढ़ा होगा गनीत परशद के बाद में Athletics Club के बाद में उसके अंतरगत बहुत सारी गतविदी हैं उसका आयवजन किया जाना चाहिए उसके अंदर बहुत सारे ऐसे करियाएं लिखी वह हैं ऐसे रिसोर्सिस लिखे होए जिसका प्रयोग करूशा में करना चाहिए और जिससे बच्चों के जो सोच है वो गन्ती गरण की सोच हो जाए क्षा में समुचित साहिक सामगिरी का भी प्रवंद होना चाहिए जिसको हम टीचिंग एट्स बोलते हैं समुचित हो और ऐसे जो इसका प्रयोग करने से बच्चों के गन्तीकरण में आपको साहिता मिले है बच्चों को कही ना किया अपने साथ सम्मिलित करना है इस पूरे प्रयास में सम्मिलित करना है कि वो कक्षा में समचित साहिक सामगिरी का पबंद करें यह बहुत आवशक है और इसके लिए सभी अध्यापक अपने जो सहब पाथी हैं और जो उनके साहिक लोग हैं उनके साथ बैठ कर कहीं ना कहीं मैथमेटिक्स वाले इस पर विचार विमर्श करें और अपनी बात पताना चार तक पहुंचाएं बच्चों को करें कि कौन कौन सी सम्मिलित साहिक सामगिरी रखी जाया कक्षा में जिससे कि कई बार हमने देखा है कुछ-कुछ विद्यालियों में ऐसे कोने बनाए गए गए हैं जिसका नाम नहीं दे दिया गणित कोना जहां पर सिर्फ गणित की चीज़ें रखी रहती हैं बच्चों के सामगिरी बच्चे उसकी पुरी जिम्मिदारी लेते हैं को ध्यान रखते हैं जिससे की कख्षा में एक समुचित वातावनर पैदा हो सके तो यह कख्षा में एक समुचित साहिक सामगिरी पुर्भंद भी होना चाहिए तो आज हमने फिर इस बारे में आप से बात की कि कि किस तरह से एक भयमुक्त आकिलन विदियां का प्रयोग किया जाए शात्र शिक्षा के बीच में संबंद कैसे मदूर हो और गनित परिशत के अंतरगत जो गत्विदियां है उसका एवजन कैसे किया जाए जिससे की बच्चों की जो विचार धारा है बच्चों की जो सोच है बच्चों को विद्याले में हो बच्चे मान के चलें कि हर विद्यार्थी गणित सीख सकता है और हर विद्यार्थी को गणित सीखनी चाहिए मुझे आशा है कि आप ने ये पाठ पड़ा और साथी साथ मैं चाहूंगा कि आप लोग कुछ इसकी कुछ एकसरसाइसेज भी कर लें एक प्रशन लिख लें और वो प्रशन है कि आप अपने जो आपका एरिया है जहां आप रहते हैं जहां पर आप नौकरी करते हैं जो आपके इस एरिया है में उसमें गनित कलब से संबंदित क्या-क्या चीजें की जा सकती हैं उनके एक लिस्ट बनाएं साथ में ये भी देखें कि कौन-कौन सी समस्याइं भी आ सकती हैं गनित कलब ये गर हमारे इसके ब तेहने वादों नमस्कार.